omshanti, आप सबको स्वागत है। आज हम कर रहे हैं पंद्रह सितंबर की ईश्वर वरदान की रिकॉर्डिंग। परमात्मा कहते हैं कि हमें अपने कार्मिक जो बॉन्डेजेस हैं, कर्म बंधन जो हैं, उनको हमें कर्म योगी बन करके ख़त्म करना है। तो कर्म बंधन कब बनते हैं? जब हम अपनी आँखों से, मुख से, जवान से, कानों से, हाथ पैर से कुछ गलत कर्म कर बैठते हैं, तब जाके और आत्मा को जब दुख मिलता है तो वो हमें बदुआ देते हैं और वो बदुआओं से हमारा क्या होता है, कर्म का बंधन बनता है। तो इसलिए परमात्मा कहते हैं कि तुम कर्मयोगी बनो ताकि तुम्हारे कर्मेंद्रियों से कुछ गलत कर्म ना हो और तुम्हारे कार्मिक बॉन्डेज ना बने। तो परमात्मा कहते हैं मालिक बन, कर्मेंद्रियों से कर्म कराने वाले कर्मयोगी कर्म बंधन मुक्त भवा। मतलब ब्राह्मण जीवन कर्म बंधन का जीवन नहीं, कर्म योगी जीवन है। मतलब कर्म बंधन मतलब क्या हो गया, आप गलत करते जाओ करते जाओ करते जाओ और बंधन में फंसते जाओ, नहीं, कर्म योगी जीवन है। मतलब कि परमात्मा के टच में, परमात्मा की गाइडेंस से हम इन कर्म इंद्रियों से कर्म करते जाएँ ताकि हमारे पर ज़्यादा बोझा ना चढ़े, हम बोझे को हल्का करते जाएँ अच्छे कर्म करके, सत्यता से चल के। कर्मेंद्रियों के मालिक बन, जो चाहो, जैसे चाहो, जितना समय कर्म करने चाहो वैसे कर्मेंद्रियों से कराते चलो तो ब्राह्मण सो फरिश्ता बन जाएँगे। कर्मेंद्रियों के मालिक बन, जो चाहो, जैसे चाहो, जितना समय कर्म करने चाहो वैसे कर्म इंद्रियों से कराते चलो तो ब्राह्मण सो फरिश्ता बन जाएँगे। लेकिन वो परमात्मा की गाइडेंस के थ्रू होंगे ये सारे कर्म। आँखों से देखना पवित्र, मुख से बोलना पवित्र, अच्छा सुनना, बुरा ना सुनना किसी के बारे में, ताकि मन साफ रहे हमारा, मन मैला ना हो जाए। कर्म बंधन समाप्त हो जाएँगे। यह देह सेवा के अर्थ मिली है। कर्म बंधन के हिसाब किताब की जीवन समाप्त हुई। मतलब ये जो हम शरीर जो यूज़ कर रहे हैं, जो कलयुग में लास्ट के समय में जब हमारा संगम युग चल रहा होता है, उस समय जब हमें ब्राह्मण जीवन मिलता है तो ये हमारा हो जाता है जीवन औरों की सेवा करने के लिए। तो कर्म बंधन के हिसाब किताब की जीवन समाप्त हुई। पुरानी देह और देह की दुनिया का संबंध समाप्त हुआ। पुरानी देह और देह की दुनिया मतलब कि मुझे ये चाहिए, मुझे नाम मान चाहिए, मुझे प्राप्तियाँ चाहिए, मुझे धन के प्राप्तियाँ चाहिए, ये सारी चीज़ें हमारी ख़त्म है, हमारी ये इच्छाएँ नहीं है। इसलिए इसे मर जीवा जीवन कहते हैं। मतलब कि हम जी रहे हैं सेवा के लिए, लेकिन दुनियावी इच्छाओं से हम मरे हुए हैं कि हमें कुछ नहीं चाहिए, हमें कोई प्राप्ति नहीं चाहिए, कोई धन संपत्ति नहीं चाहिए, कोई नाम मान नहीं चाहिए। तब जाके वो सेवा जो होती है वो कर्मयोगी जीवन की सेवा होती है। नहीं तो फिर बाकी सब दुनिया वाले जो नॉर्मल होते हैं वो तो क्या करते हैं, मैंने ये किया, मैंने वो किया, मेरा ये नाम आना चाहिए, मेरा वो नाम आना चाहिए, और फिर उसी में या तो नाम मान या तो धन संपत्ति के उस मामले में फंसे रहते हैं और वहाँ पे कर्म फिर खराब होते हैं, बंधन बनता है। इसलिए परमात्मा कहते हैं कि इन चीज़ों को ध्यान में रख करके कर्म करो अपनी कर्मेंद्रियों के द्वारा, ताकि तुम आराम से बचे रहो, बुरे कर्म से बचे रहो। omshanti इसके साथ।